So hello everyone, welcome back to my channel Asni nursing education. तो आज हम लेकर आए हैं एक नया वीडियो जिसमें हम जानेंगे कि प्रेगनेंसी होती है वो जब कंसीव होती है तो कैसे कंसीव होती है, कितने महीने की प्रेगनेंसी हमारी नॉर्मल प्रेगनेंसी कहलाती है, इसके साथ ही साथ प्रेगनेंसी के कितने ट्राइमेस्टर होते हैं और जो हमारी प्रेगनेंसी कंसीव होने के बाद कितनी कॉम्प्लिकेशन या कितनी जटिलताएं देखने को मिलती हैं एक प्रेगनेंसी या प्रेग्नेंट वुमेन में, इसके बारे में हम जानेंगे। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और जानिए प्रेगनेंसी के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो हमारी प्रेगनेंसी है वो कैसे कंसीव होती है। तो प्रेगनेंसी कंसीव होने का मतलब है फर्टिलाइजेशन शुरू होना, मतलब फर्टिलाइजेशन होना, निषेचन होना। अब हम बात करते हैं फर्टिलाइजेशन। जो फीमेल रिप्रोडक्टिव सेल होती है हमारी ओवा, एक मेल रिप्रोडक्टिव सेल होती है हमारी स्पर्मेटोजोआ, ठीक है।
फर्टिलाइजेशन की
ये क्या करती है, आपस में फ्यूज होती है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, फर्टिलाइजेशन या निषेचन। अब फ्यूज होने का मतलब ये फ्यूज कहाँ पे होती है, तो ये हमारे फ्यूज होती है एम्पुलरी रीजन में, मतलब जो हमारा फैलोपियन ट्यूब होता है यूट्रस के ऊपर साइड में फैलोपियन ट्यूब होती है, इसमें क्या होती है, इस रीजन में क्या होता है, एम्पुलरी पार्ट होता है, वहां पे इसका फर्टिलाइजेशन या निषेचन होता है। उसके बाद ये क्या होता है, जो हमारा भ्रूण बना वो हमारे यूट्रस के अपर सेगमेंट में या बच्चेदानी के ऊपरी हिस्से पे चिपक जाता है, जिसे ही हम बोलते हैं फर्टिलाइजेशन, निषेचन, या फिर हम बोल सकते हैं कि प्रेगनेंसी कंसीव हो गई है। तो I hope ये समझ में आया होगा कि प्रेगनेंसी कंसीव कैसे होती है। अब हम बात करते हैं जो प्रेगनेंसी का टाइम ड्यूरेशन है वो नॉर्मल कैसा होता है।
फर्टिलाइजेशन
फर्टिलाइजेशन हुआ है तब से लेकर 37 वीक टू 42 वीक हमारा जो होता है पूरा ड्यूरेशन, वो हमारा नॉर्मल ड्यूरेशन माना जाता है, ठीक है। तो ये हमारे प्रेगनेंसी हो गई। अब हम बात करते हैं प्रेगनेंसी के ट्राइमेस्टर। प्रेगनेंसी के हमारे 3 ट्राइमेस्टर होते हैं।
प्रेगनेंसी
कंसीव करने के बाद से 12 हफ्ते तक की जो टाइम होता है वो हमारा फर्स्ट ट्राइमेस्टर या पहली तिमाही कहलाता हमारा होता है।
नेक्स्ट आता है।
13 हफ्ते से लेकर 27 हफ्ते के बीच का जो टाइम ड्यूरेशन होता है वो हमारा सेकेंड ट्राइमेस्टर कहलाता है या दूसरी तिमाही कहलाता है। इसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा थर्ड ट्राइमेस्टर या तीसरी तिमाही, जो हमारा होता है 28 हफ्ते से लेकर 42 हफ्ते के अंदर अंदर होता है। तो ये हमारे हो गए ट्राइमेस्टर। अब हम बात करते हैं जब किसी फीमेल ने कंसीव कर लिया है उसके बाद ड्यूरिंग प्रेगनेंसी उसको कौन कौन से कॉम्प्लिकेशन या कौन कौन सी ऐसी जटिलताएं आ सकती हैं जो उसके बच्चे के लिए या उसके लिए अच्छी नहीं होती, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले इसमें आता है gestationaldiabetes. डायबिटीज का मतलब शुगर होता है, जेस्टेशनल का मतलब है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, मतलब एक फीमेल को पहले कभी शुगर की बीमारी नहीं हुई है, लेकिन जब उसने कंसीव किया है उसके बाद उसको क्या हुआ है, डायबिटीज की शिकायत है, तो उसे ही हम बोलते हैं gestationaldiabetes.
अब ये कैसे होता है?
तो
नॉर्मल प्रोसेस में क्या होता है, जो हमारा पेनक्रियाज है वो इंसुलिन सिक्रेट करता है। उसके बाद जो हमारी बॉडी में जो ग्लूकोज लेवल है उसको तोड़कर क्या करता है, हमारी बॉडी में एनर्जी या ऊर्जा के रूप में भेजता है, ठीक है। लेकिन इस टाइम पे क्या होता है, प्रेगनेंसी के टाइम पे इतने ज्यादा हार्मोनल चेंजेस होने के कारण क्या होता है, या तो इंसुलिन प्रॉपर सिक्रेट नहीं हो पाती है या तो सिक्रेट होती है लेकिन जो हमारा ग्लूकोज है उसको प्रॉपर तोड़कर अपनी बॉडी में एनर्जी के रूप में नहीं डाल पाती, जिसकी वजह से क्या होता है, हमारे ब्लड में ग्लूकोज का लेवल बढ़ता ही रहता है, बढ़ता ही रहता है, जिसकी वजह से क्या होता है, हमें डायबिटीज की समस्या हो जाती है। अगर किसी फीमेल gestationaldiabetes हो गई है तो उससे पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए और उसका इलाज करवाना चाहिए, क्योंकि डायबिटीज की वजह से क्या होता है, हमें प्रीमेच्योर लेबर टाइम से पहले ही बच्चे की डिलीवरी होने के चांसेस हो सकते हैं। तो अगर आपको ऐसी शिकायत है तो आप अपने डॉक्टर से सलाह लें। फिर नेक्स्ट आता है हमारा infaction. तो इसमें क्या होता है, प्रेगनेंसी के टाइम क्या होता है, बहुत ज्यादा infaction होने का खतरा रहता है, संभावना रहती है। तो इस टाइम पे क्या होता है, जो हमारी मदर है बैक्टीरियल infaction, वायरल infaction या फंगल infaction का खतरा रहता है। इस टाइम पे उसकी इम्यूनिटी भी थोड़ी सी वीक हो जाती है, तो जिसकी वजह से क्या होता है, infaction ईजिली हो जाता है और जो बच्चे के लिए और मदर के लिए दोनों के लिए अच्छा नहीं है। तो टाइम टाइम पे आप अपने डॉक्टर से मिलते रहें, अपनी बॉडी की स्क्रीनिंग कराएं, अपने ब्लड टेस्ट, अपनी जांचें कराएं, ताकि आप अपने को और अपने बच्चे को दोनों को स्वस्थ रख सकें। फिर नेक्स्ट हमारा कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलता है एक्टोपिक pragnancy.
एक्टा है
अब एक्टोपिक pragnancy का मतलब क्या होता है, तो जो हमारी एक्टोपिक pragnancy होती है उसमें क्या होती है, जो नॉर्मल pragnancy से डिफरेंट होती है। अब नॉर्मल pragnancy जिसमें क्या होता है, हमारा baby होता है वो बच्चेदानी में ही होता है, उसमें ग्रोथ होती है। लेकिन एक्टोपिक pragnancy का मतलब है जो हमारा फीटस या जो बच्चा है वो यूट्रस में ग्रोथ ना कर कर उसके फैलोपियन ट्यूब में कहीं भी ग्रोथ करने लगती है।
जिसका है।
वजह से क्या होता है, काफी कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलती है, क्योंकि जो हमारा फैलोपियन पार्ट होता है, फैलोपियन ट्यूब होती है, उसमें क्या होता है, बच्चा बड़ा होता रहता है, बड़ा होता रहता है, जो फीमेल के लिए बहुत ही ज्यादा खतरा हो सकता है। तो इसीलिए अगर आपको कोई ऐसी शिकायत है तो आप अपने डॉक्टर को दिखाएं, ठीक है। तो हमारा ये हो गया एक्टोपिक pragnancy. फिर नेक्स्ट हमारा आता है abortion या गर्भपात। तो फीमेल जब कंसीव करती है तो उसके बाद ज्यादातर खतरा बना रहता है मिसकैरेज, abortion या गर्भपात का। अब कैसे बना रहता है, तो इस टाइम पे फीमेल क्या होती है, जो कभी-कभी फर्स्ट टाइम मदर बनती है या सेकेंड टाइम बन रही होती है, तो कुछ ऐसा खा ले जो उन्हें नहीं खाना चाहिए, कुछ ऐसी डाइट ले लेती है जैसे अल्कोहल ले लिया या फिर अदर नशीले पदार्थ ले लिए, कुछ ऐसी मेडिकेशन का भी यूज कर लिया जो उन्हें नहीं खानी चाहिए। इसके अलावा क्या होता है, कुछ ऐसी चीजें जैसे पपीता खा लिया या फिर खट्टे फल लगातार खा रही है इन्फेक्शन की वजह से, या कोई हमें इन्फेक्शन हो गया बैक्टीरियल फंगल जो बहुत ही ज्यादा हार्मफुल होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, abortion मिसकैरेज देखने को मिलता है हमें, जैसे ब्लीडिंग देखने को मिलेगी, जो विजाइनल डिस्चार्ज हमें ज्यादा देखने को मिलेगा, पेन देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीजें हमारे ले जाती हैं abortion की ओर। तो ये हमारा हो गया एक और कॉम्प्लिकेशन।
फिर नेक्स्ट हम बात करें से पहले डिलीवरी, टाइम से पहले डिलीवरी, टाइम से पहले प्रसव।
टाइम से हैं।
अब ये कैसे हो सकता है? तो कभी कभी कुछ ऐसी चीजें, ऐसे फल फ्रूट्स खा लेते हैं जिसकी वजह से हमें क्या होता है, टाइम से पहले कॉन्ट्रैक्शन या संकुचन आने लगते हैं, तो भी डिलीवरी हो सकती है। या कोई इन्फेक्शन की वजह से हमें टाइम से पहले डिलीवरी हो सकती है, या gestationaldiabetes है, एक्लेम्पसिया, प्री एक्लेम्पसिया की कंडीशन में भी हमें क्या होता है, टाइम से पहले डिलीवरी हो सकती है। अब टाइम कितने टाइम से पहले डिलीवरी हो सकती है, तो मेनली हमारी 37 वीक जो होता है उससे पहले अगर हमारी डिलीवरी हो रही है तो उसे हम बोलते हैं टाइम से पहले डिलीवरी होना या प्री टर्म लेबर होना, ठीक है। तो ये हमें कॉम्प्लिकेशन भी देखने को मिलता है। इसके अलावा वैक्सीनेशन क्या होता है, प्रेगनेंसी के टाइम पे वैक्सीनेशन करना बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि उस टाइम पे फीमेल अपने baby को कैरी की हुई होती है तो उससे ज़्यादा इम्यूनिटी की ज़रूरत होती है।
वैक्सीनेशन।
जो इन्फेक्शन है वो मदर से baby में ना ट्रांसफर हो, इसलिए हम क्या करते हैं, वैक्सीनेशन भी करते हैं। तो इस टाइम ड्यूरेशन पे हम क्या करते हैं, फ्लू का टीका लगाते हैं, टीटनेस का टीका लगाते हैं और खांसी का टीका लगाते हैं और डिप्थीरिया का भी टीका लगाते हैं, ठीक है, ताकि हम अपने बच्चे को अदर संक्रमण या इन्फेक्शन से बचा सकें, इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करके रख सकें, ठीक है। तो हम प्रेगनेंसी के टाइम पे टीके लगाना भी जरूरी है। इसके अलावा हमें हाइपरटेंशन देखने को मिल सकता है। प्रेगनेंसी के टाइम पे बीपी बढ़ जाता है बहुत ही ज़्यादा, शुगर के साथ साथ बीपी भी ज़्यादा समस्या देखने को मिलती है। तो ये कंडीशन हमारे प्री एक्लेम्पसिया, एक्लेम्पसिया जैसी कंडीशन भी हमें देखने को मिल सकती है। तो ये सारे हमारे हो गए कॉम्प्लिकेशन। तो अगर आपको इसमें से कोई भी कॉम्प्लिकेशन या कुछ भी देखने को मिलता है, कोई भी ऐसे लक्षण सामने आते हैं, तो अपने डॉक्टर को दिखाएं, अपने गायनेकोलॉजिस्ट से सलाह लें, फिर ही कोई दवाई खाएं, अदरवाइज कोई भी दवाई अपने आप ना लें। तो I hope ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। किसी को कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.